हाय दोस्तों, good morning. Kanyakumari to Kashmir trip का डे फोर, दिन नंबर चार शुरू हो चुका है और मैं Pune से निकल चुका हूँ। आज मैं Pune से निकला हूँ और पहले मैं Mumbai जा रहा हूँ, मतलब Mumbai पहुँच चुका हूँ। मैं अपनी कहानी सुना रहा हूँ आपको चौथे दिन की, जो कि kanyakumari to Kashmir trip का चौथा दिन है, जहाँ पे मैं कल रात Pune सोया था। Pune से सुबह छः बजे मैं निकल गया। बहुत ही प्यारी रोड है और इस पर बाइक चलाने में काफ़ी मज़ा आ रहा था। काफ़ी मज़ा मतलब बहुत ही मज़ा आ रहा था, क्योंकि कोई खाली रोड पे आपको पता ही है, बाइकर्स को अगर जो खाली रोड मिल जाए और मौसम सुहावना हो, धूप ना निकले, तो वो ये समझता है कि बस अब कुछ नहीं है, सूटम सूट चलते रहो और ज़िंदगी के मज़े लेते रहो। तो वही काम मैं किए जा रहा था। तो आज मेरे को क्या है, दिन चार है। दिन चार में मेरा प्लान था कि मैं अगर जो Pune से निकलूँगा तो Pune से निकलूँगा तो आज अहमदाबाद पहुँचूँगा। तो Pune से अहमदाबाद के लिए अपनी सवारी चालू हो गई है। तो आप देख रहे हो बाइक तो मस्त चल रही है, दोनों तरफ हरियाली है रोड के, रोड खाली है, सुनसान है, आगे पहाड़ी है, बादल खिले हुए हैं, ठंडी ठंडी हवा बह रही थी, तो मस्त मज़ा आ रहा था बाइक चलाने में। तो मैं बाइक सीधी लेके बिल्कुल मस्त चल रहा हूँ आराम से। सुबह के सात साढ़े सात बज रहे हैं, तो मेरा अनुमान था कि दस ग्यारह बजे तक मैं अपना दस नहीं तीन घंटे ढाई घंटे का रास्ता है Pune से Mumbai का, तो साढ़े नौ दस बजे तक पहुँच जाएंगे। उसी उम्मीद में मैं अपनी बाइक चलाए जा रहा था, चलाए जा रहा था और बाइक भी मस्ती चल रही है भैया, मज़े तगड़े आ रहे हैं। रोड पूरा खाली है। मैंने सारे गाड़ी वालियों को ज़्यादातर हटा के फेंक दिया। गवर्नमेंट को बोला मैंने, बोला रोड खाली करवाओ, चौधरी साहब आ रहे हैं, चौधरी साहब अपनी बाइक चलाएंगे। तो उसी के चक्कर में गवर्नमेंट ने बोला ठीक है, लिमिटेड गाड़ियाँ आने दो, ऑड इवन नंबर जैसे दिल्ली में लगाते हैं ना, आज और चलेगा ऐसे इवन चलेगा, ऐसे ही बोल दिया, आज काली गाड़ी चलेंगी, आज पीली चलेंगी। तो उसी उम्मीद में अपना चल रहा है। ये देख रहे हो आप, ये टनल में क्रॉस करके जा रहा हूँ। क्या आप एक चीज़ नोटिस कर पा रहे हैं इस रोड पर, या मेरी बातों में आप बिल्कुल मग्न हैं? एक चीज़ चलो आप नोटिस करो, मैं अभी नहीं, अगर जो आप अभी मेरी ऑडियो क्लिप सुन रहे हैं तो आप नोटिस करना और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना कि आपने क्या नोटिस किया। वो इसी वीडियो में आपको आगे मिल जाएगा। लेकिन जब मैंने पूछा ना कि आप नोटिस कर पा रहे हैं, उसी टाइम को आप, आपको बताना है कि हाँ हमने ये नोटिस किया था। इस पूरे रास्ते में जो भी गाड़ी आगे जा रही है, उस गाड़ी का एक दो बंदा मेरे को बड़े ध्यान से देख रहा है और मैं खुश हो रहा हूँ कि हाय रे भाई वाह, आज लग रहा है मैं बहुत सुंदर लग रहा हूँ और मेरे को लोग नोटिस कर रहे हैं। बाई गॉड पूरे रास्ते में जितना भी मैं बाइक चलाता जा रहा हूँ, हर गाड़ी से लोग मेरे को देख रहे हैं और बड़े ध्यान से देख रहे हैं, और बड़े ध्यान से देख रहे हैं। तो मेरे को भी बड़ा मज़ा आ रहा है, क्योंकि जब आपको लोग नोटिस करते हैं तो आप फूल के लड्डू हो जाते हैं, जैसे यहाँ पे मैं हो रखा था। अभी इसके अंदर जैसे ही आगे मैं चलाऊँ ना, मुझे कुछ नहीं दिखाई दे रहा था, सच बता रहा हूँ। ये टनल है और इसमें मेरे को कुछ नहीं दिखाई दे रहा था। और सबसे बड़ी वजह ये थी कि मैंने अपने हेलमेट का शीशा लगाया हुआ था और उसके अंदर मैंने आँखों पे लगाने वाले जो चश्मे होते हैं ना टसन में, अरे भाई लौंडे के पास चश्मे तो चश्मे तो लगाए गए, वो डाले हुए थे। तो भाई बिल्कुल ब्लाइंड हो रखा था मैं इसके अंदर। तो फिर मैंने ध्यान दिया कि जो आगे वाली गाड़ी है उसके जस्ट पीछे पीछे चलते रहो। तो जो आगे वाली गाड़ी है ना, मैं उसके जस्ट पीछे पीछे जा रहा था, क्योंकि मेरे को इसमें कुछ दिखाई नहीं दे रहा था।
इस गाड़ी वाले का मैं बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ और जैसे ही मेरे को बाहर उजाला चमका, मैं बहुत खुश हो गया। लेकिन आपने अभी तक शायद कमेंट में ना लिखा हो तो लिख देना, और नहीं तो मैं बता देता हूँ, फिर लिख देना। इस पूरे रोड पे क्या आपको कोई भी बाइक दिखाई दी? मेरे को तो अभी तक गुरु एक भी बाइक दिखाई नहीं दी है। तो इस पूरे रास्ते पे मैं ऐसे ही चलता रहा और सिंगल बाइक वाला चल रहा था। इसीलिए मैं आपको बोल रहा था ना कि लोग नोटिस कर रहे हैं, ज़्यादा कर रहे हैं, मतलब करते तो वैसे भी हैं, कोई बाइकर जा रहा है सुबह सुबह अकेला, लेकिन जब आप ऐसे रास्ते पे चल रहे हैं जहाँ पे बाइक ही अलाउ ना हो तो आपको तो सब नोटिस करेंगे। तो भाई साहब इस पूरे रास्ते में बाइक अलाउ नहीं है। ये मुंबई का एक्सप्रेस वे है जहाँ पे टू व्हीलर अलाउ नहीं है। और तो मैं आगे तो चल रहा हूँ, रोड के मज़े ले रहा हूँ, लेकिन आगे जाके मेरे को पकड़ लिया जाता है और पुलिस वाले मेरे को पकड़ लेते हैं टोल पे। वो इस वीडियो में मैंने रिकॉर्ड नहीं किया क्योंकि मैंने गोप्रो को अपने को ऑन नहीं कर रखा था भाई। ऑन तो कर रखा था लेकिन उस टोल वाले टाइम पे नहीं ऑन कर रखा था, क्योंकि जहाँ पे टोल वगैरह आते हैं ज़्यादातर मैं बंद कर देता हूँ, क्या पता पुलिस का ईगो हर्ट हो गया तो बेफालतू में फ़ाइन ठोक दे। तो पुलिस वालों ने मेरे को पकड़ लिया और मेरा चालान बोले बाईस सौ रुपये का होगा। तो मैं बोला बाईस सौ रुपये का चालान क्यों होगा? बोले बाईस सौ का होगा क्योंकि आप ऐसे रास्ते से जा रहे हैं जिस रास्ते पे बाइक अलाउ नहीं है। तो मैं बोला ऐसा लिखा हुआ कहाँ है? तो बोले पीछे लिखा हुआ है। मैं बोला जहाँ पीछे लिखा हुआ है वहाँ पे ट्रक खड़े हुए हैं, मैं बाईस सौ रुपये क्यों दूँ? तो धीरे धीरे उनसे बात वगैरह कर कर आके मैंने उनको एग्री किया। बोले ठीक है आपका पाँच सौ रुपये का चालान होगा, पाँच सौ आप इसलिए दोगे क्योंकि रॉन्ग एंट्री में हो, लेकिन गरीब इंसान के लिए पाँच सौ भी बहुत होते हैं बाइकर के लिए भाई। तो मैंने उन पुलिस वालों को पाँच सौ रुपये दिए, अपना चालान करवाया पाँच सौ रुपये का, और इस रास्ते के मज़े लेता हुआ मैं आगे मस्त अपनी बाइक चलाए जा रहा था भाई। तो दोस्तों मेन हाईवे पे जहाँ पे बाइक अलाउ नहीं होती वहाँ पे फ़ाइन देने के बाद हमें उतार दिया गया है, भगा दिया गया रास्ते से। अभी देखो लेफ्ट में भोले जी निकले हैं, तो भोले जी के दर्शन हो गए थे हमें, और जहाँ पे अभी भोले जी के दर्शन, हनुमान जी के दर्शन हो जाते हैं, हमारी दुनिया बदल जाती है। अब जैसा कि आपको दिख रहा है, जैसी बिल्डिंग आपको दिख रही है, जैसा रोड आपको दिख रहा है, नैरो रोड है, आगे बिल्डिंग है, तो आप समझ ही गए होंगे कि मुंबई में एंट्री हो चुकी है। मुंबई में एंट्री हो चुकी है तो मुंबई में एंट्री होने के बाद आपको सिंपल सा पता है कि क्या फेस करना पड़ेगा, ट्रैफिक जाम। यहाँ तो भी कम लग रहा है, थोड़ा आगे और ज़्यादा आएगा मुझे लग रहा है। तो अब हम मुंबई में एंट्री कर चुके थे और ये देखो जैसे कि मैं बोल रहा था कि ट्रैफिक आएगा, वो आ चुका था। अभी इंतज़ार चल रहा है धीरे धीरे। अब मैं सोचूंगा कहीं से नैरो साइड मिल जाए और मैं अपना निकल जाऊं। चलो गाड़ी चल चुकी थी और इसके इसके पीछे मैं भी चल रहा था। अभी इसके बाद मैं डायरेक्ट विनय भाई के घर जाऊंगा जो मेरे दोस्त हैं। फिर विनय भाई को वहाँ से लेके हम थोड़ी देर में बाइक की सर्विसिंग वगैरह या कुछ थोड़ा बहुत काम करा के, क्योंकि बाइक के ब्रेक शूज़ का शायद इशू चल रहा था और तेल का ऑयल डलवाना था, तो क्योंकि गाड़ी ऑलरेडी बारह सौ तेरह सौ किलोमीटर चल चुकी थी तो थोड़ा सा काम कराना था, थोड़ा सा स्टिकर वगैरह भी लगाने थे। तो विनय भाई से पहले ही बात हो चुकी थी इसके लिए, तो वो बोले कि हाँ मेरा दोस्त है, घर के बगल में ही रहता था, रहता है तो वहाँ पे आ जाओ, आ, हम जब तक घर पे बैठेंगे और जब तक बाइक का काम हो जाएगा। तो अभी गाड़ी विनय भाई के घर की तरफ चल दी है, थोड़ी देर में ही हम। और जैसा कि आपको दिख रहा है ये जगह डोंबिवली है, विनय भाई डोंबिवली में रहते हैं, उनके घर के आसपास ही बहुत कुछ है। तो चलो विनय भाई के घर पे चलते हैं, वहाँ पर आराम से बैठेंगे थोड़ी बहुत देर। ओ माय गॉड, फिर मैं दोबारा ट्रैफिक में फंस गया था। ऐसा ट्रैफिक, बाइकर जो पूरा किटिंग पहन के बैठा हुआ है और गर्मी पड़ रही है ऊपर से, आप महसूस कर सकते हैं मेरा दर्द। बाइकिंग यही नहीं है कि मैं आपको लद्दाख दिखा दिया, स्पीति दिखा दिया, ज़ंस्कार वैली दिखा दिया, वो मस्त मस्त जो देखते हो। बाइक का एक मुख्य पार्ट ये भी है, जो मैं डी एल टू सी के पीछे चल रहा हूँ ना गाड़ी के, ये भी बाइकर को ही फेस करना पड़ता है। और इतना पसीना आ रखा था मेरे को, इतना पसीना आ रखा था, आप बिलीव नहीं करोगे। मेरा ऐसा मन कर रहा था हेलमेट को उतार के फेंक दूँ, ग्लव्स उतार के फेंक दूँ, लेकिन मैं आपको एक चीज़ बोलता हूँ, सेफ्टी के साथ no compromise, safety is paramount, और आपको वही ध्यान देना है। बिकॉज़ गाड़ी में कुछ लगेगा तो आप बच जाओगे, लेकिन बाइक पे गिरना, थोड़ा बहुत चोट आना ही और आपको लंबा जाना है, तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। तो फाइनली दोस्त मुंबई पहुंच गए थे और मुंबई से अभी हम निकल लिए थे। विनय भाई के घर में रुका था, विनय भाई के घर पे मैंने खाना खाया आराम से मस्त, और मेरी बाइक की सर्विस के लिए विनय भाई के छोटे भाई गए, वो बाइक की सर्विसिंग वगैरह सारे काम करके लाए। और अंकल जी ने हमारी पूरी पैकिंग की बाइक की। देख रहे हो अंकल जी कितने प्यार से वीडियो बना रही हैं। विनय भाई के पापा हैं, उन्होंने पूरी वीडियो बनाई और ये क्लिप हमें भेजी भी, और उन्होंने अपनी आईजी पे भी अपलोड किया, kanyakumari to kashmir ऐसे करके बड़ा प्यारा वीडियो डाला है उन्होंने। मैं तो इतनी <laughs> एडिटिंग जानता भी नहीं जितनी प्यारी अंकल जी ने की है। और ये हम मुंबई से अहमदाबाद के लिए निकल रहे हैं, शाम का चार बज चुका है, ऑलरेडी हम लेट हो चुके थे क्योंकि निकलना एक दो बजे था, लेकिन जब मैं दो बजे मुंबई पहुंचा ही था तो कैसे निकल जाते। अब विनय भाई की मम्मी इतनी प्यारी हैं, उन्होंने बोला जब तक नहीं जाओगे हम नहीं, मैं नहीं आ जाऊंगी, क्योंकि वो मार्केट गई हुई थी। वो मार्केट से आई और उन्होंने खाना बना के खिलाया। आंटी जी को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत प्यारी आंटी जी थी। उसके बाद अभी ये जो आपको लग नहीं रहा कि वीडियो बन रही है, दो ही बाइकर हैं, पीछे से कैसे बन रही है, इसका एक राज है। विनय भाई के छोटे भाई जिन्होंने काफ़ी मदद की, मेमोरी कार्ड खरीद के लाए मेरे लिए, मतलब उसकी दुकान पर है जब तक नहीं आ गया, बाइक की सर्विस कराई, स्टिकर वर्क कराया, सामान को ऊपर से नीचे लाए, तो ये सब विनय भाई के छोटे भाई ने किया। बहुत प्यारे हैं, बहुत बहुत प्यारे बंदे हैं वो। और विनय भाई की बाइक देख रहे हो, अलग से चमक रही है, मतलब आप बी एम डब्ल्यू भी चलाओगे और ये बगल में चलेगी तो लोग बी एम डब्ल्यू को नहीं देखेंगे, क्योंकि विनय भाई ने उसको बना ही ऐसा रखा है भाई। परिवार में जैसे फैमिली वालों को रखते हैं ना, एकदम ध्यान से और प्यार से, ऐसे रखी हुई है। और ये निकली देखो हम पीछे से हमारी जाटनी सूटती हुई, इसका नाम जाटनी वर्सेस चौधरायन है। देखो मैंने अपनी बाइक पे पायोनीर नहीं लगा रखे, आप भी मत लगाना, क्योंकि ऐसे ट्रैफिक में जब निकलोगे और किसी की गाड़ी से सट गया, बड़े-बड़े शहरों में बी एम डब्ल्यू चलती हैं, स्क्रैच आ गया ना तो बेफालतू में लेने के देने पड़ जाते हैं। तो वहाँ पे ऐसी चीज़ों से आपको बचा के चलना है। चलो ये देखो मुंबई, माया नगरी है, सिटी ऑफ ड्रीम्स बोलते हैं इसको।
अब सिटी ऑफ ड्रीम से हम निकल ही लिए हैं क्योंकि हमें पहुंचना ही है। और मेरा एक रूल है, रात के नौ बजे के बाद मैं अपनी बाइक नहीं चलाता, और वो रूल ज़रूरी भी है और सही भी है। अब विनय भाई फिर से पीछे हो गए। अब विनय भाई के साथ साथ हम निकलते जा रहे हैं और लोकल लोग हमसे आगे निकल रहे हैं बाइक पर टसन मारते हुए। लेकिन आप ध्यान देना, लोकल जा रहे हैं तो उनको जाने दो, बोली मत करो उनके साथ, क्योंकि वो लोग ये सोचते हैं कि मैं बाइक इससे आगे निकाल लूँ, लेफ़्ट हैंड को नीचे लटका लूँ, एक हाथ से बाइक निकालूँ, ये सोचेगा वाह कितना अच्छा बाइकर है। हाँ भाई, तू बाइकर है तो तेरे लिए है, ये सोच के चलो। अपनी बाइक को उसी स्पीड में चलने दो जिस स्पीड में आप जा रहे हो। और ये एक और बुलेट दिखी, साइड से निकल रही। लोग बाग हमें देख रहे थे क्योंकि दिन में आधी धूप में दो बाइकर जा रहे हैं तो लोग देखेंगे। अभी दोनों हिमालयन एक साथ आ गई हैं। विनय भाई की देख रहे हो हिमालयन, हर हर महादेव भाई साहब, ये सीन बहुत प्यारा है। और यहाँ से मैंने अपनी बाइक को सूटना चालू किया, किया ही था कि एक ब्रेकर आ गया आ गया और ब्रेकर पे देखो, ब्रेकर पे ब्रेकर पे ओ तेरी ओ तेरी ओ तेरी, और ये मेरे सर में जाके बाइक का टॉप बॉक्स लगा। विनय भाई के छोटे भाई ने पूरे ट्रैफिक को यहाँ रोक दिया।
तो बाइक का टॉप बॉक्स लॉक नहीं था, इसलिए बाइक का टॉप बॉक्स उड़ गया और सर पे लग के गिर गया। तो उसको रखने के बाद मैं और विनय भाई दोबारा से अहमदाबाद की तरफ निकल लिए। तो अभी जब हम अहमदाबाद जा रहे हैं तो चलो ठीक, कितना निजात मिला है यहाँ पे, देख पा रहे हैं आप, यहाँ पे बिल्कुल भी ट्रैफिक नहीं है। मतलब इतना तो मिलेगा ही, अगर जो मुंबई से थोड़ा बहुत निकल रहे हैं अहमदाबाद की तरफ आपको पूरे पे मिलेगा। ये हाईवे देखने के बाद, साइड में नदी देखने के बाद दिल खुश हो गया। अभी मैं और विनय भाई सीधे निकल लिए अपने रूट पे और आगे एम्बुलेंस मिल जाती है। अब आपको दिख ही रहा है कि लोग बाग साइड नहीं दे रहे। भाई ये मैंने बेंगलोर में भी देखा था, ट्रैफिक ज़्यादा है लेकिन आपको एम्बुलेंस को साइड देनी है। तो एम्बुलेंस ऐसे फंसी हुई है क्योंकि ये रोड पर ट्रक ही ट्रक मिलेगा आपको, पूरा ट्रक से भरा हुआ मिलेगा, पूरा इंडस्ट्रियल एरिया है। कौन सी जगह आती है वो, बड़ोदरा से थोड़ा पहले वहाँ तक के लिए। तो पूरा आपको हर जगह ट्रक ट्रक, मतलब सिक्स लेन है तो सिक्स लेन में से थ्री लेन है एक रोड की, उस पर पूरे पर आपको ट्रक ही मिलेंगे। तो यहाँ से भी कैसे भी जुगाड़ कर कर आके एम्बुलेंस निकल जाती है आगे, और हम भी साइड से इधर उधर ट्रैफिक का बैरियर काट कूट के पुलिस वालों को चकमा दे के, पुलिस वालों ने हमें देखा नहीं, उनको चकमा दे के राइट साइड में जो बॉक्स लगा हुआ था जहाँ से ट्रैफिक को कंट्रोल किया गया था, ये वाला, ये वाला मैं साइड में हटा देता हूँ, हाथ से उठाऊंगा वो दिखेगा आपको, नहीं दिखेगा पता नहीं। ये हाथ से उठाया एचएसपी को <laughs> और सीधा अपनी बाइक निकाल के और हम हाईवे पे आ गए। देखा खूबसूरती, लेकिन स्मार्ट एक्ट जब करना जब पुलिस आपको देखना रही हो, पकड़े जाओगे, हमारी कोई गारंटी नहीं है, कहीं रेफरेंस दे दो वो वाले भैया निकाल के आए थे, आपने जब उनको नहीं पकड़ा, हम जा रहे हैं तो ओ देखो विनय भाई उठ गए। दर्द उठता है दर्द उठता है तो खड़ा हो जाता हूँ, बैठ जाता हूँ दर्द रुकने के बाद। ये विनय भाई की रील है। डायलॉग तो मेरे को पूरी तरह याद नहीं है, बट कुछ ऐसा ही था। और हाईवे पे हम सीधे सूटम सूट जितनी स्पीड में खींच सकते थे, विनय भाई लीड कर रहे हैं। तो लीडर मैंने विनय भाई को ही रखा है पूरे में कि आप ही लीड करो, मैं आपको जस्ट फॉलो करूँगा। तो विनय भाई के पीछे पीछे हम भी चले जा रहे हैं भाई। अभी यहाँ से निकल लिए, अभी ये देखो विनय भाई की बाइक आ चुकी है येलो। वाह कितना प्यारा वेदर है, कितनी प्यारी बाइक लग रही है यार। मेरे को इस बाइक को देखते ही ना दिल खुश हो जाता है। एक तो आप राइट साइड में देखो कितना खूबसूरत आया है। अभी विनय भाई मेरी तरफ देख के इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि इंटर उनका गोप्रो ने काम करना बंद कर दिया है, बोले मेरा नहीं चल रहा है। और हम फुल बीसी करते हुए जा रहे हैं यहाँ पे, फुल बीसी मतलब इंटरकॉम पे जितनी बीसी हम कर सकते हैं फुल चल रही है। और पूरे राइडिंग के मज़े ले रहे हैं हम, पूरे राइडिंग के मज़े, मतलब जितना मन कर रहा है, जो मन में आ रहा है वो बोले जा रहे हैं। क्योंकि हम इतने दिन से मिले नहीं थे, तो पहली बार हमारी दोस्तों की मुलाकात हुई है, तो पहली पहली बार मिलन कुछ स्पेशल हो जाता है। तो हमारी बाइकिंग आराम से मस्त अपनी चलती हुई जा रही है, सूटती हुई जा रही है। आगे का वेदर बहुत प्यारा आ रखा है। तो दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है मेरे से चाय कैसी है, और मैं बोल रहा हूँ चाय बहुत सेक्सी है, और उसी के चक्कर में इतनी हंसी आ रही है। और चाय ख़त्म करने के बाद फिर से दोबारा चालू। तो इस वीडियो में देखो मैं कुछ बोल रहा हूँ और मेरी वीडियो शूटिंग चल रही है। ये पूरा विनय भाई का किया हुआ है। विनय भाई मेरे को बोल रहे हैं कैसे <laughs> वीडियो शूट की जाती है, और वीडियो शूट करा रहे हैं मेरी, बोले खड़े हो जाओ जाओ। ये अपनी टार्जन खड़ी हुई है बगल में, और मैं बोले जा रहा हूँ, मेरा फेस नहीं आ रहा है किसी में भी, लेकिन इससे आगे आपको मेरा फेस दिख जाएगा। अब ये सिक्सटीन बाई नाइन होती तो हंड्रेड परसेंट दिख जाता।
तो चाय पीने के बाद, वीडियो बनाने के बाद हम दोबारा से निकल लिए हैं और रात हो चुकी है, काफ़ी रात हो चुकी है। और मेरी बाइक में लाइट बहुत कम है क्योंकि येलो बल्ब है। तो मैं विनय भाई को बोलता हूँ, विनय भाई मेरे को आगे कुछ दिख नहीं रहा, आप आगे से लीड करो, मैं आपके पीछे पीछे चलाऊँगा। और स्पीड में पहले क्या है, हम वन टेन वन ट्वेंटी, विनय भाई की बाइक लोडेड नहीं थी और मस्त पूरी रेस खुली हुई है। विनय भाई वहाँ भाग रहे हैं वन ट्वेंटी वन टेन, तो मैं उनको बोल रहा हूँ आप अपनी बाइक को हंड्रेड पर रखो क्योंकि मेरी पूरी लोडेड थी बाइक। तो फिर हम दोनों हंड्रेड की नाइन्टी की स्पीड से जा रहे हैं। आप देख पा रहे हो बिल्कुल भी लाइट नहीं है, और इतने अंधेरे में बाइक चलाना, वो भी हाईवे पे, साइड से अगर जो गलती से भी कुछ आता है तो कुछ ना दिखे। लेकिन जो ट्रक है ना, ट्रक का रेफरेंस लेके मैं चल रहा हूँ लाइट का, और विनय भाई आगे से लीड कर रहे हैं, तो वही आगे से चलते हुए जा रहे थे। और हम दे दनादन दे दनादन रोड को खींचते हुए जा रहे हैं क्योंकि रात हो चुकी है। और हमारा प्लान हम अहमदाबाद से शिफ्ट करके इधर आ गए, क्या बोलते हैं, सूरत। तो आज रात को हम सूरत में रुकेंगे कहीं, और सूरत ही हम जाकर रुकते हैं। तो अभी ये देखो हम चल रहे थे दोनों भाई आराम से मस्त। बीसी हमारी यहाँ पे भी बंद नहीं हुई है, बीसी हमारी अव्वल दर्जे की चलती हुई जा रही है। और सूरत के लिए हमने प्रस्थान अपना चालू कर दिया था।
तो दोस्तों फाइनली हम सूरत के नज़दीक पहुँचने वाले हैं। रात के नौ बजे के बाद मैं बाइक नहीं चलाता, बट ये टाइम अप्रोक्स साढ़े दस बजे का है, दस साढ़े दस बजे का। विनय भाई आगे से लीड कर रहे हैं और मैं उनके पीछे पीछे चला जा रहा हूँ। तो आज हम सूरत में रुकेंगे, हमारा होटल भी बुक नहीं है, हम जाके वहीं पे बुक करते हैं। तो हमने अपना होटल भी वहीं जाके बुक किया था। अभी थोड़ी देर में आज हम अपना वीडियो वगैरह सब बंद कर देंगे। मैं तो यहीं पे बंद कर देता हूँ। मेरी ये लास्ट वीडियो है आज की जिसको मैं शूट कर रहा था, और तो इसके बाद कोई वीडियो शूट नहीं होगी। तो आपको मैं सूरत की लोकेशन वगैरह और जो उसके फ़ोटोज़ वगैरह या वीडियोज़ वगैरह तो नहीं डाल पाया अपनी इस वीडियो में, लेकिन रात की काली न <laughs> काली रात में आपको दिख रहा होगा कि साइड में एक जो लाइट दिख रही है ये सूरत की है। सूरत यहाँ से अभी है बीस बाईस किलोमीटर दिखा रहा है, लेकिन हम अंदर की तरफ सूरत में नहीं जाएंगे ना, तो हम बाहर ही रोड पे हाईवे पे कहीं रुकेंगे। तो हमें जहाँ पे जाना है वो थोड़ी दूर ही है। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ा रहने के लिए, और वीडियो को देखें, शेयर करें, लाइक करें, और जो भी अगर जो आपको दिख रहा है सजेशन है मेरे लिए वो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेरे को बताएं, जिससे कि मैं आगे की अपनी आने वाली फ्यूचर वीडियो में, बिकॉज जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि मैं इस सेक्टर में बहुत न्यू हूँ, तो जब कुछ मेरे को आप लोग बताओगे कि ये करना है वो करना है, मैं उस पर काम करूँगा। तो आपका मेरा काम है मेहनत करना, आपको भी बताना है। बहुत बहुत धन्यवाद।